तो आखिरकार भारत ने अचानक से वह कौन सा फैसला ले लिया जिसकी वजह से अमेरिका ने अपने ताकत और फाइटर जेट यानी कि एफ फिफ्टीन एक्स भारत को डिस्काउंट प्राइस पर ऑफर कर दिया है। और यदि आप इतिहास खोल करके देखेंगे तो पाएंगे कि यह वही अमेरिका है जो कि भारत, चीन या और पाकिस्तान के साथ विवाद हुआ तो अमेरिका ने हथियारों के सफला तक लेट की थी, लेकिन अचानक से भारत के पास इतनी ताकत कहां से आ गई जहां पर अमेरिका अपनी ताकत पर फाइट जेट भारत को डिस्काउंटेड प्राइस पर बेचने को तैयार हो चुका है। तो पूरी रिपोर्ट क्या है आज के इस वीडियो में जानते हैं। देखिए, इस समय भारत अपने मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट की संख्या को बढ़ाने में लगा हुआ है और लगातार अलग-अलग देशों से इसको लेकर के बातचीत चल रही है, जिसमें राफेल और यूरोप वाटर टाइफून इस लिस्ट में पहले से ही बने हुए हैं। तो आखिर इस लिस्ट में अमेरिका पीछे कैसे रह सकता है? और कल ही भारत ने एक और बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है कि भारत अपने फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट के ऊपर भी काम शुरू कर रहा है। तो जाहिर सी बात है कि इन सभी देशों की टेंशन बढ़नी शुरू हो चुकी है। वही बात की जाए अमेरिका के ताकतवर फाइटर जेट एफ फिफ्टीन एक्स की, तो बोइंग कंपनी की तरफ से तैयार किया गया यह फाइटर जेट वाकई ताकत पर है और इसमें वह सारी फैसिलिटी हैं जिससे भारतीय वायुसेना के किसी भी हथियार को इसमें आसानी से फिट किया जा सकता है। जहां पर बोइंग का कहना है कि भारत के पास जितनी भी डाइवर्स जियोग्राफिक लोकेशन है, इसलिए इस फाइटर जेट को कहीं पर भी ऑपरेट किया जा सकता है। बोइंग ने रिसेंटली इसकी स्पीड को भी बढ़ाया है। जब इस फाइटर जेट को तैयार किया गया तब इसका स्पीड करीब 3000 किमी प्रति घंटे थी, लेकिन अब यह करीब तीन से सात सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है। थी स्टीयर फिट लंबा यह फाइटर जेट दो पायलटों के साथ उड़ाया जाता है, जिसका वजन करीब पंद्रह हजार छह सौ चौवालीस किलोग्राम है और अगर इसमें सारे हथियारों को लस कर दिया जाए तो इसका उड़ान भरते समय वजन करीब तीन सौ चौसठ इरालीस किलोग्राम तक ले सकता है। इसके अंदर जनरल इलेक्ट्रिक के दो इंजन्स लगाए गए हैं जो इससे करीब 131 किलोन्यूटन तक की ताकत देता है। बात की जाए स्पाइडर जेट की कॉम्बैट रेंज की, तो करीब 127 किलोमीटर की कॉम्बैट रेंज है और इसमें तीन एक्सटर्नल फ्यूल टैंक दिए गए हैं जो कि करीब 400 किलोमीटर तक की उड़ान भर सकता है और इसे मैक्सिमम करीब छह हज़ार फीट तक ऊंचाई पर ले जाया जा सकता है। यह फाइटर जेट 5000 फीट प्रति मिनट से सीधे उड़ान भर सकता है और अभी इसमें डसम एम की एक कैनाल लगी हुई है जो प्रति मिनट 500 गोलियां दाग है। इसके अलावा इसमें करीब 33 पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर हथियारों का पूरा का पूरा खेप इंस्टॉल किया जा सकती है। साथ ही इसमें 12 मिसाइलें लगाई जा सकती हैं और ये एयर टू एयर मिसाइलें हैं। बात की जाए तो कंपटीशन की, तो भारत ऑलरेडी चाहता है कि अपने एयरफोर्स के लिए हम इस तरीके के आधुनिक हथियारों का इस्तेमाल शुरू करें, इसलिए दुनिया के अलग-अलग देश भारत के इस नए फ्लैट में शामिल होना चाहते हैं। बताया जाता है कि यह भारतीय वायुसेना के एस थ्री एम के आई के बराबर ताकत वाला फाइटर जेट होगा, लेकिन आकार में इसी के बराबर होगा और इसमें कई हाइपरसोनिक हथियारों को भी शामिल किए जाने की तैयारी की जा रही है।
अभी अमेरिका की कोशिश है कि भारत किसी तरीके से इस फाइटर जेट को अपने फ्लैट में शामिल कर ले, जिससे अमेरिका आगे चलकर भारत को इसकी टेक्नोलॉजी भी भेज सकता है। अभी यह इतना कैपेबल है कि हम भारत के किसी भी हथियार को इसमें आसानी से फिट कर सकते हैं। आप देखने वाली बात यह रहेंगी कि भारत राफेल यूरोफाइटर टाइफ या फिर एफ फिफ्टीन एक्स एक इंडियन एयरफोर्स के लिए इस्तेमाल करता है, या फिर हम खुद से ही किसी ऐसे ही ताकतवर फाइटर जेट को तैयार करते हैं। आपके हिसाब से भारत को क्या करना चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।